हेलो बच्चों तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्वेश्चन है find the perimeter of a rectangular garden whose length is 4 metre more than its width is 36 metre find the dimension of the garden. देखिए, यहाँ पे हमारे पास में एक रेक्टेंगुलर गार्डन दिया है, मान लीजिए ये रेक्टेंगुलर गार्डन है। अब इसके बारे में देखिए क्या क्या बातें बताई गई हैं कि यदि इसके पैरामीटर का हाफ कर दें तो हमारा कितना आता है, 36 मीटर आता है। और लेंथ और ब्रेथ के बारे में एक इंफॉर्मेशन है कि इसकी जो लेंथ है वो 4 मीटर ज़्यादा है इसकी विड्थ से। तो सबसे पहले बच्चों आप विड्थ को मान लो x, तो लेंथ हो जाएगी x प्लस फोर मीटर। तो सॉल्यूशन लिखेंगे, लेट विड्थ, विड्थ को मैंने x मान लिया तो लेंथ कितनी हो जाएगी, length is equals to x plus four metre, ये हो गया x प्लस फोर मीटर, तो ये लेंथ हो गई हमारी। अब देखिए according to question, according to question, question के अकॉर्डिंग में क्या है कि पेरीमीटर क्या होता है हमारा, तो पेरीमीटर का फॉर्मूला लगा दीजिए, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल जो होता है हमारा बराबर टू एल प्लस बी, यही होता है। तो देखो पेरीमीटर के बारे में बता रहा है कि 36 है हमारा, तो 36 इज इक्वल्स टू में लगा दिया मैंने, 2 की जगह 2 लिख दिया मैंने। अब देखिए जो पेरीमीटर है उसका भी हाफ करना है, तो मैंने इसको हाफ को मल्टीप्लाई कर दिया इसमें। और लेंथ मेरी कितनी है बच्चों, x है, और sorry length x plus four है और विड्थ कितनी है, x है, तो मैं x plus four plus x लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। बस x की वैल्यू फाइंड करनी है हमें। देखो 2 से 2 तो ये कट गया, तो thirty six is equals to x plus x कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस फोर। इधर ले जा करके मैंने लेफ्ट हैंड साइड में 4 को सब्सट्रैक्ट किया तो two x is equals to मेरा बचा थर्टी टू, तो एक्स इज इक्वल्स टू कितना आ गया 16। तो बच्चों एक वैल्यू तो मेरी आ गई 16, यानी कि जो विड्थ है वो 16 आ गई, तो width is equals to 16 metre. अब लेंथ कितनी हो जाएगी बच्चे, तो length is equals to 16 plus four, तो कितना आ जाएगा मेरा आंसर 20 मीटर। तो लेंथ और विड्थ मेरी दोनों आ चुकी हैं, तो यहीं पे ये क्वेश्चन एंड होता है। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियोस में।